बहुत समय पहले की बात है, एक छोटे से शहर में मंगला नाम की एक बहुत गरीब लड़की रहती थी। वो इतनी गरीब थी कि उसका और उसके माँ बाप का गुजारा बड़ी मुश्किल से हो पाता था। वो एक साहूकार के यहाँ काम करके माँ बाप का पालन पोषण करती थी। एक दिन की बात है।
ले मंगला, तेरे इस महीने के काम करने के पैसे। हाँ, और इस बार भी तू लॉटरी का टिकट मत खरीद लियो।
जी साहूकार जी। मंगला उन पैसों में से कुछ पैसे बचा कर रख लेती और उनसे लॉटरी का टिकट खरीद लेती। एक दिन की बात है, मंगला साहूकार के यहाँ काम करके शाम को अपने घर लौटती है तो सारे पैसे अपनी माँ के हाथ में दे देती है। तू सारे पैसों में से हमेशा कुछ पैसे बचा कर रख लेती है। माँ, मैं इन पैसों से लॉटरी का टिकट खरीदूंगी। लॉटरी का? कहाँ तू इन लॉटरी वॉटरी के चक्कर में पड़ रही है बेटा, तेरी ऐसी किस्मत कहाँ की तेरी लॉटरी लग सके। माँ देखना, एक दिन मेरी लॉटरी जरूर लगेगी। मंगला, हम गरीबों की कहाँ किस्मत बदलने वाली है, हम तो गरीबी में पैदा हुए हैं और गरीबी में मर जाएंगे। माँ, पर तुम देखना एक दिन मेरी किस्मत जरूर बदलेगी, मेरी भी लॉटरी लगेगी। ठीक है ठीक है।
अरे मंगला की माँ, क्या पता लग जाए हमारी बिटिया की लॉटरी। हम्म?
ये हुई ना बात। देखा माँ, अब तो पिताजी भी बोल रहे हैं। <laughs> अब तुम बाप बेटी के बीच में क्या बोलूं, मैं अभी थोड़ी देर बाहर घूम कर आती हूँ। मंगला बाहर घूमने चली जाती है, तभी रास्ते में उसके चाचा चाची मिलते हैं।
लग गई तेरी लॉटरी।
नहीं लगी तो लग जाएगी, ज्यादा सपने मत देख, तेरी कहीं ना लगने वाली लॉटरी। जो तू ज्यादा उड़े जा रही है ना, गिरेगी किसी दिन। देख लेना ना तुम सब, एक दिन मेरी लॉटरी जरूर लगेगी। फिर बोलना, जा जा। मंगला रोती हुई अपने घर वापस आ जाती है और रोते हुए अपनी माँ को बताती है, माँ देखो ना, आज फिर चाची चाचा मुझे चिढ़ा रहे थे। हम्म, तो उन लोगों की बात का ध्यान मत दिया कर। फिर मंगला भूखी ही सोने चली जाती है और सोते सोते सोचती रहती है, अगर मेरी लॉटरी लगी ना, सबसे पहले अपने माँ पिताजी के लिए नया घर खरीदूंगी, उन्हें हर वो चीज दूंगी जिसकी उन्हें जरूरत है। ये सोचते सोचते मंगला को नींद आ जाती है और वो सो जाती है। अगले दिन मंगला रोज की तरह उठकर साहूकार के यहाँ काम करने जाती है। अरे मंगला, कहाँ जा रही है? मैं साहूकार के यहाँ काम पर जा रही हूँ। मैंने सुना है कि तू लॉटरी के टिकट खरीदने लगी है। हाँ, क्या पता किसी दिन मेरी लॉटरी निकल जाए। कहाँ तू इन लॉटरी के चक्कर में पड़ रही है, मुझे पता है कि मेरी लॉटरी जरूर निकलेगी। ये कहकर गंगा चली जाती है और मंगला साहूकार के यहाँ काम करने। जब शाम को मंगला काम करके अपने घर लौट रही होती है तो वो एक लॉटरी वाले की दुकान पर जाती है। भैया, मुझे भी एक लॉटरी का टिकट देना।
लो मंगला, तुम्हारी लॉटरी का टिकट।
भैया, मेरी लॉटरी कब निकलेगी?
मंगला, ये तो सब किस्मत किस्मत की बात है, पता नहीं कब किसकी चमक जाए।
मंगला दुकानदार से लॉटरी का टिकट ले लेती है। अच्छा भैया, इस लॉटरी का नतीजा कब निकलेगा?
इस महीने की दस तारीख को लॉटरी का नतीजा निकलेगा।
मंगला मन ही मन भगवान से प्रार्थना करती है, काश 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 भगवान इस बार मेरी लॉटरी निकल जाए, मैं आपके नाम का प्रसाद बांटूंगी पक्का। मंगला लॉटरी का टिकट लेकर घर की ओर चल देती है और घर पहुंचकर, माँ ये लॉटरी का टिकट है, इसे संभाल कर रख दो। ये लड़की तो लॉटरी के चक्कर में पागल हो गई है, जो थोड़ा बहुत पैसा बचता है उसकी ये लॉटरी का टिकट खरीद लेती है। माँ देख लेना, इस बार मेरी लॉटरी जरूर निकलेगी। तभी मंगला के पिताजी मंगला से कहते हैं,
हाँ हाँ जरूर निकलेगी, अब चल खाना खा ले। जब देखो लॉटरी के सपने देखती रहती है। <laughs>
मंगला खाना खाकर सो जाती है और सोते सोते अपनी लॉटरी निकलने के सपने देखने लगती है। मंगला गहरी नींद में सपने देखती है। हम्म, मेरी लॉटरी निकल गई, मेरी लॉटरी निकल गई, हाँ, मेरी लॉटरी निकल गई। तभी माँ मंगला को जगाती है। मंगला, मंगला उठ, सुबह हो गई और ये क्या लगा रखा है कि लॉटरी निकल गई? लगता है तू सच में पागल हो गई है। ये सपना था, मुझे लगा मेरी लॉटरी निकल गई। हाँ ये सपना था, अब हकीकत में आजा और उठकर नहा धो ले। तुझे साहूकार के यहाँ भी जाना है ना काम करने। हाँ माँ, आज तो बड़ी देर हो गई, समय का पता ही नहीं चला। मंगला नहा धोकर साहूकार के यहाँ काम करने चली जाती है, पर मंगला का तो मन ही नहीं लग रहा था काम करने में। उसे तो बस अपनी लॉटरी निकलने का इंतजार है कि कब उसकी लॉटरी निकले।
क्या बात है मंगला, सब ठीक तो है ना? आज तू कुछ परेशान सी लग रही है।
नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, मैं ठीक हूँ। इसी तरह इंतजार करते करते दिन निकलते जा रहे थे। लॉटरी के नतीजे का दिन भी पास आ रहा था और आज दस तारीख थी। लॉटरी के नतीजे का भी दिन था। मंगला के दिल की धड़कनें भी तेज हो रही थी। भगवान भगवान भगवान, आज मेरे ऊपर अपनी कृपा कर देना, आज तो मेरी लॉटरी निकाल देना। मंगला अपनी लॉटरी का टिकट लेकर दुकानदार के पास जाकर उसे लॉटरी का टिकट दे देती है। लो भैया, मेरी लॉटरी का टिकट, देखना तो मेरी लॉटरी लगी है।
ला मंगला ला, दे अपनी लॉटरी का टिकट, देखूं तेरी किस्मत चमकती है या नहीं।
दुकानदार लॉटरी का टिकट हाथ में लेकर उसका नंबर मिलाता है। इधर मंगला की धड़कन तेज हो रही थी कि नतीजा क्या निकलेगा।
हम्म, एक शून्य तीन छह सात दो पाँच नौ छह छह। अरे अरे मंगला, तेरी तो लॉटरी निकल गई।
भैया एक बार दोबारा देखो ना।
सही में मंगला, तेरी एक करोड़ की लॉटरी निकल गई।
ये सुनकर मंगला खुशी के मारे पागल हो जाती है और जोर जोर से चिल्लाने लगती है, मेरी लॉटरी निकल गई, मेरी लॉटरी निकल गई।
ले मंगला, अपनी लॉटरी के एक करोड़ रुपए। <laughs>
मंगला एक करोड़ रुपए दुकानदार से लेकर खुशी के मारे चिल्ला रही होती है तो उसके चाचा चाची उधर से गुजर रहे होते हैं। चाचा चाचा देखो मेरी लॉटरी निकल गई।
हाँ हाँ बिटिया, तेरी सही में लॉटरी निकल गई। <laughs>
तू तो करोड़पति बन गई, अब तू हमसे कहाँ बात करेगी। चल मंगला बिटिया, तुझे हम घर छोड़ देते हैं, तेरे पास इतने सारे पैसे हैं, कहीं कोई तुझसे छीन ना ले। फिर चाचा चाची मंगला को घर छोड़ने के बहाने उससे रास्ते में पैसे छीन लेते हैं और उसे मार डालते हैं और उसके पैसे लेकर अपने घर चले जाते हैं। मंगला मरने के साथ ही चुड़ैल बन जाती है। चाचा चाची, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, मार डालूंगी तुम दोनों को। तुमने मेरी लॉटरी के पैसे मुझसे छीन कर मुझे मार डाला। उधर मंगला के माँ बाप को मंगला के मरने की खबर मिलती है।
हाय रे मेरी बिटिया, मेरी बिटिया, तुझे किसने मार डाला, किसने मार डाला? <laughs> तू तो कभी किसी का बुरा भी नहीं करती थी, फिर तुझसे किसी की क्या दुश्मनी हो सकती है? हाय रे मेरी बच्ची। <laughs>
चुप हो जाओ मंगला की माँ, अब होनी को कौन टाल सकता है। अभी तो मेरे माँ बाप की खुशी के दिन आए थे और उससे पहले ही उनकी खुशियाँ छिन गई। मैं इन लोगों को छोड़ूंगी नहीं। तुम अपना ध्यान रखना। अब हम अब हम घर चलते हैं। चाचा चाची घर जाते ही दरवाजा बंद करके एक करोड़ रुपए निकाल कर देखते हैं। इन पैसों से मैं सब खरीदूंगी जो मुझे चाहिए।
धीरे बोलो, कहीं कोई सुन ना ले। हम्म, अब इन पैसों को छुपा कर रख दो।
रात को चाचा चाची सो जाते हैं, तब चुड़ैल उनके घर में आती है, चाचा का गला दबाने लगती है।
बचाओ बचाओ बचाओ, कोई हमें बचाओ। आ, आ,
बचाओ बचाओ, कोई तो बचाओ हमें। कौन हो तुम? मुझे क्यों मारना चाहती हो? तभी चुड़ैल मंगला के रूप में आती है। तुमने तो मुझे मार दिया था और मुझसे सारे पैसे छीन लिए। तुमने तो मेरे माँ बाप का भी नहीं सोचा। मुझे माफ कर दो, मुझसे गलती हो गई।
हमसे गलती हो गई, हमें माफ कर दो, हमें छोड़ दो बेटा, हमें छोड़ दो, हमें माफ कर दो।
तभी चुड़ैल दोनों का गला घोटने लगती है तो दोनों का दम घुटने लगता है और दोनों चिल्लाने लगते हैं।
आ, छोड़ दो, छोड़ दो, हमें जाने दो, हमें मत मारो, हमें मत मारो, जाने दे हमें, हमें मत मार, हमें मत मार बेटा, हमें मत मार।
चुड़ैल उन दोनों से अपने पैसे मांगती है। मेरे पैसे कहाँ हैं? दे मेरे पैसे। अभी देती हूँ, अभी देती हूँ। जैसे चुड़ैल को अपने लॉटरी के पैसे मिल जाते हैं तो चुड़ैल उन दोनों को गला दबाकर मार डालती है। चुड़ैल पैसे लेकर अपने माँ बाप को दे देती है और वहां से गायब हो जाती है।